नमस्कार मित्रों, आपका doctor Alok Chantia AIRO-NDF channel पर स्वागत है। आज बात करते हैं एंग्जाइटी यानी चिंता की। ओ जाने वाले, हो सके तो लौट के आना। इस लाइन में इस बात को दिखाया जा रहा है कि नायिका नायक के लिए चिंतित है, लेकिन उसी जगह पर एक गाना है, दर दर की ठोकरों मुझे सिर्फ ये बता दो मेरा कसूर क्या है। ये एक निराशा की बात कही जा रही है। और जब भी किसी व्यक्ति में उदासी हो, निराशा हो, तो वो डिप्रेशन का विषय होता है। आपको मैं अपने चैनल पर यह बताने का प्रयास कर रहा हूं कि आप अपने घर पर बैठकर यह समझ सकें कि कब आप डिप्रेशन में हैं, कब आप एंग्जाइटी में हैं। इसका सबसे अच्छा उदाहरण आपको जब लंका पर आक्रमण करने के लिए भगवान पुरुषोत्तम श्री राम अपनी सेना के साथ गए हैं और सभी लोग इस बात को लेकर निराश हैं कि कैसे समुद्र पार किया जाए, वहां पर आपको निराशा भी दिखाई देगी, चिंता भी दिखाई देगी। और जब इन दोनों बातों का विकल्प ढूंढ लिया गया तो यह एक सामान्य घटना हो गई। लेकिन अगर यही निराशा परसिस्ट कर जाती कि समुद्र को हम लोग पार नहीं कर सकते, मां सीता को नहीं ला सकते, तो यह एक डिप्रेशन की विषय वस्तु हो जाती। या फिर इस चिंता में चिंतामग्न होकर रामचंद्र जी की सेना आपस में एक दूसरे के ऊपर आरोप प्रत्यारोप लगाने लगती, उनकी शक्तियों के बारे में बात करने लगती। अगर यह बात परसिस्ट कर जाती और इसका भी दायरा लंबा हो जाता तो यह एंग्जाइटी की विषय वस्तु हो जाती। किसी भी व्यक्ति का उदास होना कोई बड़ी बात नहीं है, किसी का व्यक्ति का चिंतित होना कोई बड़ी बात नहीं है। आपने अक्सर देखा होगा कि एक माँ अपने बच्चे के लिए हर पल चिंतित रहती है, उसने खाया क्या होगा, उसने पिया क्या है, वह लेटा होगा कि नहीं, वह उठा होगा कि नहीं, उसकी शिक्षा का क्या होगा। यह एक सामान्य से ममता का विषय वस्तु है और इस चिंता को सांस्कृतिक आधार पर एक सामान्य घटना माना जाता है। लेकिन अगर यही विषय वस्तु हर पल उस महिला के जीवन को जीना ही हराम करने की तरफ लेके चला जाए, उसका सोना जागना सब बाधित हो लगने लगे, तो यही चिंता एक बीमारी का रूप ले लेती है जिसे आप कहते हैं एंग्जाइटी। कोई भी चिंता जिसका समाधान न होने के बजाय आप उसी में डूबे रहना चाहते हैं, उसी में जिसको कहते हैं घुसे रहना चाहते हैं, तो अगर यह मोर देन सिक्स मंथ तक परसिस्ट कर रही है, meaning thereby you are suffering from anxiety disorder.
डिसऑर्डर का मतलब है कि एक अनियमितता। आप, हमारा पूरा शरीर, जैसा कि मैंने अपने कई वीडियो में कहा है, एक केमिकल का संगठन है और यह केमिकल एक मानक के अनुरूप कार्य करता है। लेकिन अगर इन्हीं केमिकल्स को हमने मानक के अनुरूप कार्य करने के बजाय एक अनियमित स्थिति में, डिसऑर्डर में ले आए, then it becomes a disease. Disease, जब हमारा शरीर ईज में ना रह जाए, सामान्य ना रह जाए, सुगमता में ना रह जाए, वही डिसीज कहलाता है। वो कोई भी स्थिति हो, फोड़ा हो गया वो भी डिसीज इसीलिए है क्योंकि शरीर के मानक के अनुरूप उसका वो स्थान था ही नहीं, इसलिए वो हो गया, इसलिए वो डिसीज है। तो जो एंग्जाइटी है और डिप्रेशन है, उसमें सबसे बड़ा अंतर ये है कि जहाँ डिप्रेशन में आप निराश होते हैं, उदास होते हैं, आप कट कर रहने लगते हैं डिप्रेशन में, और उसका एक्सट्रीम ये है कि अगर यह उदासी छः महीने तक है तो ये डिसऑर्डर है, और इसका एक्सट्रीम ये है कि व्यक्ति कभी-कभी आत्महत्या कर लेता है, अपने हाथ पैर काट लेता है। चिंता में भी व्यक्ति चिड़चिड़ा हो जाता है, गुस्सा ज़्यादा करने लगता है, उसके अंदर सुपीरियरिटी इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स बहुत ज़्यादा हो जाता है। अगर ये सब हो रहा है तो आप समझ लीजिए कि आप एंग्जाइटी से पीड़ित हैं। और इसी एंग्जाइटी, चित, चित, चिंता या उद्विग्नता के बारे में आज थोड़ी सी बात मैं आपसे करने जा रहा हूं, क्योंकि ऐसा जहां डिप्रेशन आपके मानसिक स्थिति के बारे में ज़्यादा संबंधित है, लेकिन एंग्जाइटी केवल बौद्धिक स्तर या दिमाग से संबंधित नहीं है, वह और भी स्थितियों से होकर गुजरता है। इसीलिए यह ज़रूरी है जानना कि जो एंग्जाइटी है, जो चिंता है, और जिसे किसी व्यक्ति ने एक अपने जीवन में लंबे समय तक उतार के उसे एक डिसऑर्डर के रूप में कर लिया है, तो उसकी स्थितियां क्या हैं। एंग्जाइटी में सबसे ज़रूरी चीज़ के बारे में आपको जानना चाहिए कि कभी-कभी आपको ऐसा लगता है कि आपके शरीर में एसिड बहुत ज़्यादा बन रहा है, गैस बहुत बन रही है, बाईं तरफ यहाँ पर दर्द बहुत हो रहा है, मसल्स में बहुत दर्द हो रहा है, और आपको अचानक लगने लगता है कि अब मैं मर जाऊंगा या मर जाऊंगी और मुझे हार्ट अटैक होने जा रहा है, और आप इसको लेकर बहुत ज़्यादा उद्विग्न हो जाते हैं, जबकि ऐसा नहीं होता है। आपको सिर्फ और सिर्फ एंग्जाइटी हो गई है। और एंग्जाइटी किस बात से हुई है, इस बात को समझने का सबसे महत्वपूर्ण तरीका यह है कि आप अपने जीवन में घटित होने वाली सारी घटनाओं का विश्लेषण करके देखें। कभी-कभी क्या होता है कि व्यक्ति नौकरी को लेकर, अपने परिवार को लेकर, रिश्ते को लेकर, विवाह को लेकर, अपने सामाजिक प्रतिष्ठा को लेकर बहुत चिंतित रहने लगता है, और उस चिंता के कारण व्यक्ति में एसिडिटी की समस्या बहुत ज़्यादा हो जाती है, जिसके कारण स्यूडो हार्ट पेन आपको महसूस होता है, जो एक्चुअली The matter of anxiety है और जिसे आप पैनिक डिसऑर्डर कह सकते हैं। तो जब भी आपको कभी इस तरह की बात हो तो आपको अपने एंग्जाइटी पर ज़रूर विचार करना चाहिए। इसके अतिरिक्त आप कई बार ये महसूस करते होंगे, आप किसी सोशल गैदरिंग में गए, किसी कार्यक्रम में गए, किसी इवेंट में गए और वहाँ जाने पर अचानक आपको उलझन होने लगी, आपको पसीना आने लगा, आपका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा, आपको घबराहट होने लगी, आपका सिर दर्द होने लगा और आपको ऐसा लगा कि मैं जल्दी से यहाँ से निकल जाऊँ। अगर ये बात भी आपको हो रही है, आप किसी सोशल गैदरिंग में इस तरह महसूस कर रहे हैं, तो यह भी आपके एंग्जाइटी का एक महत्वपूर्ण कारण हो सकता है। यह भी हो सकता है कि अचानक आपने किसी की मृत्यु के बारे में सुना है, या कहीं आप शमशान गए हैं, वहाँ से आए हैं, आप एग्ज़ाम दे के आए हैं। अब एग्ज़ाम आप दे के आए तो आप ये उलझन में है, मेरा पेपर सही हुआ कि नहीं हुआ, मैं पटाप करूँगा कि नहीं करूँगा, मेरा नंबर अच्छा आएगा कि नहीं आएगा। किसी का एक्सीडेंट आपने सुन लिया तो आप इतना ज़्यादा घबरा गए हैं कि अब पता नहीं वो बचेगा कि नहीं बचेगा और मेरा क्या होगा। या फिर आपने किसी की मृत्यु की खबर सुनी है और आपको अचानक कितनी चिंता अपने जीवन को और उसके जीवन को लेकर होने लगी है। तो जो ये पोस्ट ट्रॉमेटिक डिसऑर्डर है, यह भी एंग्जाइटी की विषय वस्तु है। और आपने अक्सर यह देखा होगा कि आ, कोई व्यक्ति बैठा है बैठा है, जबकि आप देख रहे हैं सब कुछ सामान्य, लेकिन वो जाकर अपना हाथ धोएगा, फिर थोड़ी देर बाद अपना पैर धोएगा, फिर उसे लगेगा नहीं मेरा हाथ गंदा हो गया है, फिर उसे लगेगा मेरा पैर गंदा हो गया है, और वो इस सफाई को लेकर बहुत चिंतित रहेगा। वह देखेगा नहीं नहीं चादर ठीक से नहीं बिछी हुई है, नहीं टॉवेल सही नहीं है। एक कहानी आपने तौलिया इंटरमीडिएट में पढ़ी होगी कि तौलिया को लेकर ही, टॉवेल को ही लेकर आदमी उलझन में चलता रहता है, तकिया सही नहीं रखी, चप्पल सही नहीं रखा, और वो रिपीटेड बिहेवियर उसका हो जाता है। तो जो ये रिपीट वाला बिहेवियर है, repeating behaviour is also the matter of obsessive repulsive disorder. और ये ऑब्सेसिव रिपल्सिव जो डिसऑर्डर है, ये भी एंग्जाइटी की विषय वस्तु है। अक्सर आपने देखा होगा कोई व्यक्ति हाथ ऐसे ऐसे मलने लगता है, उंगली ऐसे मलता है, ये सब एंग्जाइटी की विषय वस्तु है। बहुत से लोग हाइट को लेकर चिंतित रहते हैं कि इतनी ऊंचाई पे हम जाएंगे, हम गिर जाएंगे, हम मर जाएंगे। लिफ्ट में जाते हैं तो कहते हैं नहीं नहीं मुझे सफोकेशन हो जाएगा, हम तो नहीं जाएंगे। और इसी के आधार पर वह एरोप्लेन में सफ़र नहीं करते हैं कि नहीं नहीं एरोप्लेन में सफ़र करेंगे, मान लीजिए वहाँ ब्लास्ट हो गया, कुछ हो गया, मैं मर जाऊँगा, मैं मर जाऊँगी। पानी में नहीं तैर तैरने जाते हैं या पानी में यात्रा नहीं करते हैं कि नहीं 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 मैं पानी में मुझे डर लगता है। ऐसे बहुत से फैक्टर हो सकते हैं जो आपके एंग्जाइटी के विषय वस्तु हों। ऐसी स्थिति में अगर ये सारी चिंताएँ, गंदगी में हाथ धोना कोई बड़ी चीज़ नहीं है, लेकिन अगर आप कोई चीज़ रिपीटिशन में कर रहे हैं, कुछ भी, आप एक बार फ्लाइंग डिसऑर्डर से ग्रसित हुए ठीक है, लेकिन एरोप्लेन में बैठने के बाद आप वहाँ चीखने चिल्लाने लगे, आपको समझाया गया, दूसरे पेशेंट पे पैसेंजर्स को दिखाया गया, आप समझ गए। लेकिन अगर आप बार बार इसी को कर रहे हैं तो ये एक डिसऑर्डर है, आप एंग्जाइटी के पेशेंट हैं। आपने अक्सर देखा होगा कि कोई महिला या पुरुष, उन्हें ऐसा लगता है मुझे मेरा दर्द कोई नहीं समझ रहा, मेरी परेशानी कोई नहीं समझता, वो बात करते करते वो रोने लगते हैं। अगर ऐसा हो रहा है, ये भी एंग्जाइटी का डिसऑर्डर है, क्योंकि उन्हें लगता है कि मेरी ज़िंदगी में, अपनी ज़िंदगी को लेकर वो इतना ज़्यादा सेल्फ सेंटर्ड हो जाते हैं कि फिर वो धीरे धीरे चिड़चिड़े हो जाते हैं, वो गुस्सा बहुत करने लगते हैं और हर पर हर चीज़ की चिंता, मेरा कल क्या होगा, मेरा कल क्या होगा। मरना एक स्वाभाविक तथ्य है, लेकिन मरने को लेकर वो रात में सो नहीं पाते हैं, अपने सारे काम को लेकर अव्यवस्थित रहते हैं, जो काम जैसे वो ऐसे ही पड़ा रह जाता है, वो केवल सोचते रह जाते हैं। सुबह से उठे और केवल पूरे दिन सोचते रह जाते हैं। अगर ऐसा हो रहा है, वो अपने काम को ही नहीं कर पा रहे, कामों में अनियमितता हो जा रही है, रिश्तों में अनियमितता लंबे समय तक हो रही है, तो व्यक्ति एंग्जाइटी डिसऑर्डर से पीड़ित हो गया है। और इसके लिए सबसे दवाएँ तो हैं ही हैं, दवा में सबसे ज़्यादा किसी भी पैथी में इसका इलाज नहीं है, मैं एक दो दवा भी आपको बताऊंगा, लेकिन ये एक विषय है मनोविज्ञान का, साइकोलॉजी का। आपको साइकेट्रिक के पास जाना चाहिए या फिर कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी या साइकोथेरेपी के अंतर्गत। कॉग्निटिव का मतलब ये है कि आपके मस्तिष्क से संबंधित जो थेरेपी दी जाए, और उसको थेरेपी से भी अच्छा है कि आप अपने जीवन में मस्तिष्क को इस बात के लिए तैयार करें कि जीवन नश्वर है और सभी लोगों को मरना तो है ही है, और जो कार्य हो रहा है वो अच्छा हो रहा है। इसीलिए मैंने अपने एक पिछले वीडियो डिप्रेशन में भी बताया कि हमारे यहाँ धर्म की बात, भगवान की बात इसीलिए की गई है कि आपके दिमाग शांत रहे। जितना आपका दिमाग और शरीर शांत रहेगा, आप एंग्जाइटी से दूर रहेंगे। क्योंकि आपको यह बताया जाता है धर्म में और भगवान के द्वारा कि यह सब पहले से निश्चित था, ये आपका प्रारब्ध है, और उससे बड़ी चीज ये है कि ये भगवान चाहता है और भगवान अल्टीमेट है। ये सिर्फ इसलिए कहा गया, मैं इसमें नहीं जा रहा भगवान है कि नहीं है, धर्म है कि नहीं, लेकिन ये जो थेरेपी है धर्म की, ये थेरेपी के रूप में जब आप धर्म देखेंगे तो it provides a platform to overcome your problem of anxiety and depression. आपको इस बात को जिस दिन समझ में आ जाएगा तब उस दिन से आप धर्म को उस आईने में देखेंगे। आपको यह समझना होगा कि मेडिटेशन, आपको ध्यान करना चाहिए। ध्यान का सबसे अच्छा तरीका मैं आपको बता दे रहा हूँ। कोई ज़रूरी नहीं कि आप पैसा खर्च करें, किसी क्लब को ज्वाइन करें। आप अपने घर पर किसी भी एक वस्तु का चुनाव कर लें, मोमबत्ती का, माचिस का, बल्ब का, पेन का, और उसको केवल ध्यान से देखना शुरू करें। पहले पंद्रह दिन तक आपको पेन के साथ पूरा कमरा दिखाई देगा। पंद्रह दिन बाद पेन के अगल बगल की चीज़ें दिखाई देंगी और करीब दो महीना आते आते आपको सिर्फ पेन दिखाई देने लगेगी। अगर आपने बल्ब लगाया तो सिर्फ बल्ब दिखाई देने लगेगा। और वह स्थिति जब आ जाएगी तो आपका जो मस्तिष्क है वह घनीभूत होके, सेंट्रलाइज्ड होकर आपके जीवन में शांति पैदा करेगा। मेडिटेशन से अच्छी कोई चीज़ नहीं है। जितना दिमाग को आप डिसऑर्डर से दूर ले जाने के लिए ध्यान करेंगे, आपका मस्तिष्क उतना अच्छा हो जाएगा। और अगर मस्तिष्क अच्छा नहीं रखेंगे तो आपको अनिद्रा की बीमारी हो जाएगी। अनिद्रा की बीमारी होने का मतलब है आप अपने मस्तिष्क में जो न्यूरोमीटर एसिटल कोलाइन है, जो मस्तिष्क के बावन क्षेत्रों में को कंट्रोल किए हुए है, एक दूसरे से जोड़े हुए है, जिसे आप ब्रॉडमैन एरिया कहते हैं, उस ब्रॉडमैन एरिया में एक अव्यवस्था रहेगी, क्योंकि एसिटल कोलाइन का स्तर अगर नीचे नहीं जाता है तो नींद नहीं आती है। और जब नींद नहीं आएगी या निद्रा होगी तो आप उलझन में होंगे। अक्सर अब जब खास तौर से ये कहा जाने लगा है कि हर व्यक्ति बराबर है, हर व्यक्ति नौकरी कर सकता है, तो जो विवाह टूट रहे हैं, परिवार टूट रहे हैं, उसमें यह प्रतिस्पर्धा बहुत है कि पुरुष समझ रहा है महिला ने मुझे समझना बंद कर दिया, महिला समझ रही है पुरुष मुझे नहीं समझ रहा है, पुरुष समझ रहा है मैं तो सब करता हूँ और महिला मुझे कुछ नहीं समझती, महिला समझती मैं घर का भी काम कर रही हूँ, कमाती भी हूँ, फिर भी मेरी कोई इज्जत नहीं है। और इसकी इस चिंता के कारण, उद्विग्नता के कारण घर बिखर रहे हैं, तलाक बढ़ रहे हैं, बच्चे यही नहीं जान पा रहे हैं कि वह अपने माँ के हैं कि अपने पिता के हैं या दोनों के हैं, या उनका फ्यूचर कहाँ है। ब्रोकन फैमिली हम पढ़ते हैं, लेकिन उसमें हम यह नहीं समझ पा रहे हैं कि इस एंग्जाइटी के कारण बच्चों के जीवन पर क्या असर पड़ रहा है। और इसलिए इस बात का ध्यान दिया जाना ज़रूरी है कि हम एंग्जाइटी को ओवरकम कैसे करें, how to manage your life, how to overcome your anxiety disorder. मैं बार बार डिसऑर्डर की बात कर रहा हूँ कि कोई चीज़ जो ऑर्डर में थी वो डिस हो गई है, डिसीज में कन्वर्ट हो गई है, क्योंकि पिछले छः महीने से आप गुस्सा फर्जी करते हैं, आप चिड़चिड़े हो गए हैं, आपको सब बातें फर्जी लगने लगी हैं, आपको हर समय गंदगी हर तरफ दिखाई देती है। ऐसी स्थिति में आपको मेडिकेशन के से ज़्यादा मस्तिष्क में मेडिटेशन की आवश्यकता है, कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी की आवश्यकता है, क्योंकि मस्तिष्क में यहाँ पे एमिगदला होता है और ऐसा माना जाता है कि एमिगदला से रिलेटेड है एंजाइटी। जितना मेरा ज्ञान है, जब आप लेटते हैं तो कैल्शियम का प्रवाह ऊपर की ओर होता है और जब वह एमिगदला में कैल्शियम भर जाता है तभी आपको नींद आती है। अगर आपको नींद नहीं आ रही है तो आपको अपने कैल्शियम की भी जांच करानी चाहिए। कैल्शियम भी बहुत महत्वपूर्ण तत्व है। इसके अलावा आपको ध्यान ज़रूर करना चाहिए, भगवान का ध्यान करना चाहिए। और एक होम्योपैथिक मेडिसिन मैं आपको बताता हूँ, इग्नेशिया। इग्नेशिया थर्टी आप लीजिए, हर दिन चार बूंद उसको पिया करिए, आपकी ये उद्विग्नता, ये चिंता, चिड़चिड़ापन, ये रिपल्सिव बिहेवियर सब कम हो जाएगा। अगर आपको डर लगता है हर जगह से, परीक्षा से, बाहर जाने से, ऊंचाई से, तो अर्जेंटम नाइट्रिकम थर्टी आपको ज़रूर खानी चाहिए। चाहे आप इंटरव्यू देने जा रहे हो, चाहे आप फ्लाइट में जा रहे हो, चाहे आप किसी ऊंचाई पे जा रहे हो, लिफ्ट में जा रहे हो। और अगर आपको यह लगता है कि कोई मेरी बात सुनता ही नहीं है और आप अपना कोई दर्द और परेशानी बताते बताते रोने लगते हैं, उलझन में आ जाते हैं कि कोई हमें तो समझता नहीं, तो उसके लिए the best medicine is pulsatilla. But here you have to take pulsatilla in 200 dilution. केवल हफ्ते में एक बार चार बूंद लीजिए। जो आपको बात कहते कहते रोना आ जाता है और आपको ये लगता है कि अब दुनिया में आपको कोई कुछ नहीं समझता, आप तो अकेले पड़ गए हैं, तो आपकी ये डिसऑर्डर खत्म हो जाएगा। ये होम्योपैथिक मेडिसिन चूँकि मैंने बहुत सा प्रयोग किया है और अखिल भारतीय अधिकार संगठन जो अपना नैना दयाल होम्यो क्लिनिक चलाता है, जिसमें मेरे पास सैकड़ों ऐसे पेशेंट हैं जिनके साथ मैंने जब उन बातों को महसूस कर लिया है तब मैंने आज आपको यह बात बताई है। मैं यह चाहता हूँ कि आप एंग्जाइटी को समझें और पहले आप यह डिसाइड करें कि are you suffering from depression और anxiety. अगर आप सिर्फ उदास हैं, अलग थलग बैठे हैं, किसी से बात नहीं करना चाहते हैं, आपको लगता है कुछ नहीं, तो it is a matter of depression. और इस बात को भी कि चार दिन अगर आप उदास हैं तो वो डिसऑर्डर नहीं है। चार दिन अगर आप चिंता मग्न हैं, अगर छः महीने से ज़्यादा ये दोनों बातें चल रही हैं तो इस पे गंभीर होइए। और जो मैंने बताया है ध्यान ज़रूर करिए, भगवान है या नहीं, इसके बजाय आप उस भगवान पर सब कुछ छोड़ दीजिए और इस एंग्जाइटी से अपने बारे में आकलन करके महसूस करिए कि आप एंग्जाइटी के करीब खड़े हैं या एंग्जाइटी से दूर खड़े हैं। हर साल पूरे दुनिया में 20, हर चार में से एक आदमी एंग्जाइटी से पीड़ित है। भारत में जैसा कि हमने बताया करीब हर साल चार करोड़ लोग इससे प्रभावित हो रहे हैं। इसलिए आप एंग्जाइटी में मत जाइए, क्योंकि चिंता करने से नहीं, चिंतन करने से जीवन उच्च कोटि का बनता है, हँसी खुशी का बनता है। हंसना बहुत ज़रूरी है। अगर आप हँसते नहीं हैं तो फिर मानव ने संस्कृति बनाकर क्या पाया? संस्कृति का सबसे बड़ा सिद्धांत ये है कि आपके जीवन में भौतिक संस्कृति ही नहीं, मानसिक संस्कृति का भी उच्च कोटि का स्थान हो और आप ये महसूस करें कि जितने दिन इस जीवन में मैं रहा, मैंने स्वयं अपने लिए नहीं, सबको जीने का अवसर दिया। जब ये भाव आ जाएगा, आप एंग्जाइटी उदासी से दूर चले जाएँगे। अगर यह वीडियो आपको एंग्जाइटी को समझने में अच्छा लगा है तो इसे दूर तक ले जाइए, ताकि मैं आलोक चांटिया, अखिल भारतीय अधिकार संगठन की तरफ से फिर किसी अच्छी बात पर आपके साथ रहूँ। नमस्कार।